हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है Maanka kitchen में। तो दोस्तों, आज मैं paneer की बहुत ही गजब की रेसिपी लेकर आई हूँ, जिनमें ना मैंने टमाटर का, ना मैंने काजू और ना ही मलाई का यूज़ किया है।
इसे बनाना बहुत ही आसान है। ये कम इंग्रेडिएंट में बन जाने वाली मस्त मसालेदार paneer की recipe.
अगर
एक बार मेरे बताए अनुसार बनाएंगे तो मेरी गारंटी है कि बार बार आप इसे बनाना पसंद करेंगे।
लेकिन दोस्तों, इसे बनाने से पहले मेरी वीडियो को बहुत ही ध्यान से बिना स्किप किए हुए देखिएगा,
क्योंकि मैंने इस वीडियो में कुछ खास तरीके और कुछ खास चीज़ों को ऐड किया है।
लेकिन फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिएगा और बेल बटन को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए बनाते हैं।
तो मैंने यहाँ डेढ़ सौ के करीब में paneer को काट कर लिया है। इसे मैंने घर में तैयार किया है।
और दो मीडियम साइज़ के प्याज को मैंने रफली चॉप किया हुआ है और सात से आठ लहसुन की कलियाँ, एक इंच अदरक का टुकड़ा और दो लाल मिर्च को मैंने लिया है। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम गैस पर एक कढ़ाई को गर्म होने के लिए रख देते हैं। जब कढ़ाई गर्म हो जाए तो उनमें हम तेल को ऐड कर लेंगे। मैंने यहाँ चार बड़े चम्मच के करीब सरसों तेल को ले लिया है। जब ये अच्छे से गर्म हो जाए तो इनमें हम रफली चॉप किए हुए प्याज को डालकर हमें इन्हें अच्छे से फ्राई कर लेना है। हमें इन्हें गोल्डन ब्राउन कर लेना है। हमें गैस के फ्लेम को हाई रखना है। हमें हाई फ्लेम पे ही इन्हें गोल्डन ब्राउन करना है, क्योंकि हमारे paneer की ग्रेवी इसी से तैयार होने वाली है। अगर प्याज कच्चे रह जाएंगे तो हमारे ग्रेवी में कच्चापन सा स्वाद आएगा। फ्रेंड्स, इसे हमें कंटिन्यू चलाते रहना है, छोड़ना नहीं है, इससे वो काले पड़ जाएंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारे प्याज लगभग अच्छे से भुन चुके हैं। तो इन्हें हम दो मिनट तक और थोड़ा फ्राई कर लेते हैं। उसके बाद एक बर्तन में इन सभी को निकाल लेंगे।
तो लीजिए फ्रेंड, हमारे प्याज अच्छे से भुन चुके हैं, तो इन्हें हम एक बर्तन में निकाल लेते हैं। तो फ्रेंड्स, प्याज को हम कढ़ाई के एक साइड कर लेंगे ताकि सारा तेल हमारा नीचे आ जाए, तो उन्हें हम आगे रेसिपी बनाने में यूज़ करेंगे।
तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने सारे प्याज को एक बर्तन में निकाल लिया है। तो चलिए इनका हम मसाला तैयार करते हैं। मसाले को बनाने के लिए सबसे पहले हम एक मिक्सी जार लेंगे। इनमें हम सारे फ्राई किए हुए प्याज को इनमें ऐड कर लेते हैं। तो चलिए सबको हम इनमें डाल लेते हैं। अब इनमें हम पहले से तैयार किया हुआ लहसुन के कलियों को ऐड कर लेते हैं और अदरक के टुकड़े को और लाल मिर्च को भी इनमें हम डालकर थोड़ा सा पानी ऐड करके इनका हम
दरदरा सा पेस्ट तैयार कर लेते हैं।
तो देखिए फ्रेंड्स, हमारे मसाले अच्छे से पिसकर रेडी हैं। तो चलिए कढ़ाई की ओर। तो मैंने तेल को फिर से गर्म होने के लिए रख दिया है। जब हमारे तेल अच्छे से गर्म हो जाए तो इनमें हम paneer के टुकड़े को दो मिनट के लिए फ्राई कर लेते हैं। हमें ज़्यादा फ्राई नहीं करना है। paneer को हम ज़्यादा फ्राई नहीं करेंगे, नहीं तो उसकी सारी सॉफ्टनेस चली जाती है, फिर उन्हें खाने में वो मज़ा नहीं आता जो सॉफ्ट वाले paneer में होती है। तो चलिए paneer हमारे अच्छे से फ्राई हो चुके हैं, तो इन्हें हम एक बर्तन में निकाल लेते हैं और बचे हुए तेल को हम आगे ग्रेवी बनाने में यूज़ करने वाले हैं।
तो फ्रेंड्स, हमारी कढ़ाई पहले से गर्म है, तो इनमें हम कुछ खड़े मसाले ऐड कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ तेज़पत्ता और सूखी लाल मिर्च को और थोड़े खड़े मसाले मैंने गरम मसाले का यूज़ किया है। इनमें मैंने थोड़ा सा टुकड़ा दालचीनी का, एक बड़ी इलायची, दो तीन लौंग के टुकड़े और यहाँ पे मैंने जीरा को भी ऐड कर लिया है। जब ये सब अच्छे से तड़क जाएं तो इनमें हम पहले से तैयार किए हुए प्याज के मसाले को इनमें हम सभी को डाल देते हैं। इन्हें हमें अच्छे से भून लेना है। गैस के फ्लेम को हमें मीडियम ही रखनी है और मीडियम फ्लेम पे हमें इन्हें कंटिन्यू अच्छे से चलाते हुए इन्हें हम पाँच मिनट तक ऐसे ही भून लेते हैं। प्याज हमने पहले से फ्राई किया हुआ है तो हमें इन्हें ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, सभी मसाले अच्छे से कम समय में भुन जाएंगे। फ्रेंड, इस मेथड से paneer की सब्ज़ी बनाने में बहुत ही कम समय लगता है। इसे आप झटपट से सुबह या फिर लंच बॉक्स के लिए, बच्चों के लिए, बड़ों के लिए आप बनाकर तुरंत इन्हें दे सकते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारे मसाले अच्छे से भून चुके हैं, तेल हमारे मसाले से अलग हो रहे हैं। तो अब हम इनमें कुछ सूखे मसाले ऐड कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ एक चम्मच के करीब हल्दी पाउडर को ऐड कर लिया है। आपको जितनी भी पसंद हो आप उसके अकॉर्डिंग हल्दी या और सब मसाले को कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ आधे चम्मच के करीब जीरा पाउडर और आधे चम्मच के करीब मैंने यहाँ पे सब्जी मसाला को लिया है और आधे चम्मच के करीब ही मैंने यहाँ धनिया पाउडर को भी इनमें ऐड कर लिया है। और इनमें हम कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर को भी इनमें हम ऐड कर लेते हैं। इससे हमारे
जब paneer की सब्ज़ी हमारी बनकर तैयार होती है तो उनका कलर और टेक्सचर इतना ज़बरदस्त होता है कि आपके भी मुंह में पानी आ जाएगा इसे बनाते बनाते। तो फ्रेंड्स, हमारे मसाले अच्छे से भुन चुके हैं। तो इस स्टेज पे हम थोड़ा सा कस्तूरी मेथी को हम ऐड कर लेते हैं।
और इन्हें हम मसाले के साथ में अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, टमाटर की कमी को पूरी करने के लिए हम यहाँ पे दो बड़े चम्मच दही को ऐड करेंगे। दही को मैंने यहाँ अच्छे से चम्मच की मदद से मिक्स कर लिया है। हमें गैस के फ्लेम को कम कर लेना है, नहीं तो दही हमारे फट जाएंगे। इन्हें हमें कंटिन्यू चलाते रहना है। फ्रेंड, यहाँ ध्यान देने वाली बात यह है कि दही हमारे ज़्यादा खट्टी ना हो, दही को हमें ताज़ा ही लेना है। तो देखिए फ्रेंड्स, दही मसाले में अच्छे से मिक्स हो चुके हैं। तो अब हम यहाँ पे आधे छोटे चम्मच के करीब यहाँ पे चीनी को ऐड कर लेंगे। चीनी को ऐड करने से हमारी जो टेस्ट होती है ग्रेवी की, वो बहुत ही बढ़ जाती है, लाजवाब सी हो जाती है। अब यहाँ पे हम स्वाद अनुसार नमक को भी ऐड कर लेंगे। फ्रेंड, इस तरीके से बनाने में हमें टमाटर की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं पड़ती। हमारे रेसिपी टमाटर के बिना भी बहुत ही टेस्टी बनती है। तो देखिए फ्रेंड्स, मसाले हमारे अच्छे से भुन चुके हैं, सारे तेल बाहर आ रहे हैं, तो हमारे मसाले अच्छे से भुन चुके हैं। तो अब हम इनमें जो हमने paneer को पहले से फ्राई करके रखा है उन्हें हम ऐड कर लेते हैं। इन्हें हमें मसालों के साथ में अच्छे से मिक्स कर लेना है। फ्रेंड, यहाँ पे आपको याद दिला दें कि अगर मेरी रेसिपी आपको अच्छी लग रही है तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा, बेल बटन को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि मेरी रेसिपी कैसी लगी। तो फ्रेंड, इधर हमारे paneer के साथ में सारे मसाले अच्छे से मिक्स हो चुके हैं। तो अब हम इनमें पानी को ऐड कर लेते हैं। मैंने यहाँ छोटी कटोरी से दो कटोरी के लगभग पानी को ऐड कर लिया है। इन सभी को हम अच्छे से मिक्स करते हुए ढककर 10 से 15 मिनट तक पकने को रख देते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, 10 मिनट हो चुके हैं, तो इन्हें हम खोल कर देखते हैं। तो लगभग हमारे paneer आधी बनकर रेडी है। तो इस समय हम थोड़ी सी गरम मसाले को भी इनमें हम ऐड कर लेंगे और ढककर 2 मिनट तक और पकने को छोड़ देंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, कितनी ज़बरदस्त बनकर तैयार हुई है हमारी paneer की सब्जी। कोई कह सकता है ये बिना टमाटर, बिना काजू, बिना मलाई की बनी हुई है। तो दोस्तों, आप भी बनाकर मुझसे शेयर कीजिएगा कि ये रेसिपी आपको कैसी लगी। Thanks for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।